बजेट सत्र का प्रारम हो रहा है और प्रारम में ही अर्थ जगत के जिनकी आवाज को माननेता होती है वैसी आवाज चारों तरफ से सकारात्मक संदेश लेकर के आ रही है आशा की किरन लेकर आ रही है उमन्ग का आगाज लेकर के आ रही है आज एक महत्वकु अवसर है भारत के वरतमान राश्पती जी की आज पहली ही संयुक्त सदन को वो संबोधित करने जा रही है राश्पती जी का भाशन भारत के समिधान का गवरव है भारत की संसदिय प्रणाली का गवरव है और विशेश रुप से आज नारी संमान का भी अवसर है और दूर सुदूर जंगलों में जीवन बसर करने वाले हमारे देश के महान आदिवासी परंपरा के सम्मान का भी अवसर है न सिर्फ संसदों को लेकिन आज पूरे देश के लिए गवरों का पल है कि भारत के वरतमान राश्पती जी का आज पहला उद्वोधन हो रहा है और हमारे संसदिये कार्य में गच्छे साथ दसक्त से जो परंपराय विक्सित हुई है उन परंपराओं में देखा गया है कि अगर कोई भी नया संसद जो पहली बार सदन में बोलने के लिए खड़ा होता है तो किसी भी दल का क्योंन हो जो पहली बार बोलता है तो पूरा सदन उनको सम्मानित करता है उनका आत्मविश्वाद बढ़े उस प्रकार से एक सानुकुल बातावन तयार करता है एक उद्वय उजवल और उत्तम परंपरा है आज राष्पती जी का उद्वोधन भी पहला उद्वोधन है सभी सांसदों की तरफ से उमंग उत्सा और उर्जा से भरा हुआ आज का ये पल हो ये हम सब का दाईत्व है मुझे विश्वास हम सभी सांसद इस कसोच्टिक पर खरे उत्रेंगे हमारी देश की वित्नमंत्री भी महला है विकल और एक बजेट लेकर के देश के सामने आ रही है आज के वैश्विक परिस्तिती में भारत के बजेट के तरफ न सरिब भारत का लेकिन पूरे विश्वा का ध्यान है दावाडोल विश्व की आर्थिक परिस्ति में भारत का बजेट भारत के सामान्य मानवी की आशा आकांशाओं को तो पूरा करने का प्रयास करेगा ही लेकिन विश्व जो आशा की किरन देख रहा है उसे वो और अधिक प्रकाश्मान नजर आएं मुझे पूरा भरोसा है निर्मला जी इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए भरपूर प्यास करेगी भारतिये जनता पार्टी के नित्रुत्व में अंडिये सरकार उसका एकी मकसद रहा है एकी मोटो रहा है एकी लक्ष रहा है और हमारी कार्य संस्क्रिति के केंदर बिंदु में भी एकी विचार रहा है इंडिया फर्स, सिटिजन फर्स, सबसे पहले देश, सबसे पहले देशवासी उसी भावनाओं को आगे बढ़ारते हुए इस बजेट सत्र में भी तक्रार भी रहेगी लेकिन तक्रीर भी तो होनी चाहिए है और मज़े विश्वास है कि हमारे विपक्ष्चे सभी साथी बड़ी तैयारी के साथ बहुत बारीकी से अध्यान करके सदन में अपनी बात रखेंगे सदन देश के निती निधारन में बहुत अच्छी तरह से चर्चा करके अमृत निकालेगा जो देश को काम आएगा लग फिर एक बार आप सब का स्वागत करता हूँ बहुत बहुत सुप्वामनाई देता हूँ